JEE Mains सत्र दो के लिए आवेदन की तारीख बढ़ी। उम्मीदवारों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए JEE Mains सत्र दो के आवेदन करने की समय सीमा को बढ़ा दिया गया है। आवेदन से चूके उम्मीदवारों के पास फॉर्म भरने का एक और मौका है। राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी ने संयुक्त प्रवेश परीक्षा मुख्य सत्र दो के लिए पंजीकरण की समय सीमा आगे बढ़ा दी गई है। JEE Mains के लिए पंजीकरण करने की अंतिम तिथि कल यानी दो मार्च थी, जिसे अब बढ़ा दिया गया है। ऐसे में जिन उम्मीदवारों ने अभी तक पंजीकरण नहीं किया था, उनके लिए यह एक सुनहरा अवसर है। इच्छुक उम्मीदवार आधिकारिक website jee main dot N T A dot A C dot in के माध्यम से JEE Mains 2024 सत्र दो के लिए पंजीकरण कर सकते हैं। NTA ने JEE Mains के लिए पंजीकरण करने की समय सीमा को 4 मार्च तक बढ़ा दी है। आवेदन से चूके उम्मीदवार कल 4 मार्च तक अपना फॉर्म भरकर जमा कर दें। JEE Mains सत्र दो परीक्षा 4 से 15 अप्रैल 2024 तक आयोजित होने वाली है। इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा देश भर के दो सौ इक्यानवे शहरों में लगभग 544 परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। संशोधित कार्यक्रम के अनुसार उम्मीदवार 4 मार्च तक पंजीकरण शुल्क का भुगतान कर सकते हैं। उम्मीदवारों को JEE Mains आवेदन पत्र विवरण में सुधार करने के लिए 6 से 7 मार्च 2024 तक का समय दिया जाएगा। NTA ने कहा, इसके बाद किसी भी परिस्थिति में NTA द्वारा विवरण में सुधार करने का कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। अतिरिक्त शुल्क का भुगतान संबंधित उम्मीदवार द्वारा credit, debit card, net banking, UPI के माध्यम से किया जाएगा। NTA ने कहा है कि JEE Mains सत्र एक पंजीकरण के दौरान जिन उम्मीदवारों ने दोनों सत्रों में उपस्थित होने का विकल्प चुना था, उन्हें दोबारा आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। वे उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट पर लॉगिन करने के लिए उसी पंजीकरण संख्या और पासवर्ड का उपयोग कर सकते हैं।